हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई चैनल फ्रेंड्स मिस्स को लिगी तरह से आज सभी को प्यार भरा नमस्कार शेट स्रीय काल अदाब मावे वाल गुलाब जामुन जो खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और सबको बहुत पसंद आते हैं आईए देखते हैं इसके लिए में किन किन चीजों की जरूर दर सबसे पहले हम शुगर सिर्फ बनाएंगे जिसे हम चाशनी भी कहते हैं उसके लिए मैंने 500 ग्राम के कर शुगर ली है और उतना ही हम पानी का इस्तमाल करेंगे अगर एक बाउल मैंने शुगर ली है तो एक बाउल ही पानी यूज करेंगे तो सबसे पहले हम गैस अन करके पतीला रख देते हैं उसके बीच में मैंने चीनी डाल दी है और उतना ही पानी मैं इसमें डाल दूँग और इसे हम medium flame पर melt होने देते हैं, जब तक हमारी sugar melt होती है, तब तक हम बाकी के ingredients भी देख लेते हैं, यह हमें और किन-किन चीज़ों की जरूरत है, यह हमने 500 gram के करीब मावा लिया है, खोया लिया है, यह घर का बना हुआ ही खोया है, काफी soft खोया मैंने लिया है, और पांच टेबल स्पून के करीब मैं मैदा ले रही हूँ, और थोड़ी सी हम हारी इलाइची का पॉडर लेंगे, और यह स्टफिंग के लिए मैंने थोड़े ड्राइव फूट्स लिया है, जिसमें मैंने काजू बदाम और विष्टा लिया है, अब खोये को हमने अच्छी तरह से मैश करना है, थोड़ा थोड़ा सा मैदार डाल कर, शुगर में मैं इलाइची की छिलके भी डाल देती हूँ, इसको भी हम बेस्ट नहीं करेंगे, और इसे एक पर अच्छी तरह से चला देंगे, अब हम खोये को मैदा डाल कर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, एक इसका सॉफ्ट डोर तियार करेंगे, खोये को और मैदे को हमें बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना होता है, बिल्कुल अच्छी तरह से इसको मुलायम बनाना होता है, तब ही हमारे खुलाव जमन अच्छे और सॉफ्ट बनते हैं, यह दिखिए, अगर मुझे पानी की यह दूद की जरूरत पड़ेगी, तो मैं मैं इसमें डालूँगी, अदर्वाइस मैं जे, खोये सॉफ्ट है, तो डालने की जूरत नहीं पड़ेगी, यह दिखिए, इस तरह से हमने थोड़ा-थोड़ा मैदा डाल कर इसको अच्छी तरह से मिक्स करते जाना है, मैं सारा मैदा इसमें डाल दूँगी, और इसे अच्छी तरह से मसल मसल कर हम एक डो त्यार कर लेंगे, यह दिखिए इस तरह से स्मूथ डो हमने त्यार करना है, पिलकुल मुलायम डो, कम से कम 5-6 मिनिट लगते हैं हमें डो बनाने के लिए, यह दिखिए 5-6 मिनिट हो चुके और डो हमारा ची तरह से सॉफ्ट डो बनकर त्यार हो चुका है, यह दिखिए हमारे हाथ में बिलकुल भी ऑईल नहीं आया है, और डो हमारा त्यार हो गया है, चाशनी को एक बार हम फिर चला देंगे, यह दिखिए चीनी इसमें बिलकुल मेल्ट हो चुकी है, अब हम इसे 5-7 मिनट तक अची तरह से पकाएंगे, हमें इसकी एक तार की चाशनी या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस हमें अची तरह से एक फिर गारा करना है, अब जब तक हमारी चाशनी त्यार होती है तब तक हम इसके बॉल्स बना लेते हैं जितना बड़ा साइज हमें गुलाब जामन के लिए चाहिए उतनी उसी हिसाफ से हम इसकी लोईयां तोड़ लेंगे और सभी बॉल्स बना कर रख लेंगे चाशनी भी हमारी अच्छी तरह से गाड़ी हो रही है पांच से शे मिनट हो चुके हैं दो तिन मिनट मैं इसे और पकाऊंगी और शूगर सिर्फ हमारा त्यार हो जाएगा यह दिखिए तेन मिनट और हो चुके हैं बस हमारा शुगर सिर्फ बिल्कुल त्यार हो गया है चाशनी बिल्कुल एकदम से त्यार हो चुकी है अब मैं इसे साइड पर फ्लेम आफ करके रख दूँगी और इसके ओपर गी वाली कड़ाई हम चड़ा देंगे हम देशी घी में गुलाब जमर बनाएंगे यह देखिए मैंने सभी लोईएं एक समान तोड़ कर रख दी है अब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे यह मैंने ड्राइट फ्लेटे का पाउर बिडादया दिया और एक चमच के कारिम मैं आब इसमें चाशने का चाशने मेक्स कर दूँगी और उसे अच्छी तरह कर देंगे ताकि अच्छी तरह से बाइंड हो जाएए अब हमें एक बॉल उठाएंगे उसे अच्छी तरह से फ्लैट कर देंगे पहले और उसमें स्टफिंग को भर देंगे स्टफिंग हमें थोड़ी थोड़ी ही भरनी है ज्यादा स्टफिंग हमें इसमें नहीं भरनी है और इसे अच्छी तरह से इस तरह से बंद करके और इसकी फिर बॉल अच्छी बॉल इसे अब हम बनाएंगे बिल्कुल इसमें क्रैक्स नहीं होने च यह देखिए इस तरह से हम सभी बोल्स बना लेंगे एक मैं और बनाकर आपको दिखाती हूं यह दिखिए इससे फ्लैट करेंगे और इसमें ड्राइफ रूट्स को हम भर देंगे स्टफिंग उतनी ही भरनी है जितनी हमें इसमें जरूरत है ज्यादा स्टफिंग हमें इसमें नहीं भरनी अब इस तरह से इसको भी बॉल अच्छी तरह से बनाएंगे सारे बॉल्स मैं इस तरह से त्यार कर लूँगी और घी को मैंने लो फ्लेम पर रखा है लो फ्लेम पर ही हम गी को रकना है यह देखिये मैंने बॉल्स बना दिया उसमें दिया हुआ हंए हगisen लगा दिया है ताकि तलते वक्त हमें हमारी बॉल्स आपस में चिपके नहीं क्या एक बॉल मैं डालकर देख लेती है उसमें देखिए गी इतनाा ही घरम है ज़्यादा गी हमें गरम नहीं चाहिए अगर ज्यादा गी गरम होगा तो उपर से तो हमारा गुलाव जमन बन जाएगा लेकिन अंदर से कच्चा रह जाएगा अब इसके ओपर देखिए इस तरह से ऑईल हमने डालना है और बॉल को हमने नहीं हिलाना है देखिए बॉल बिल्कुल भी चिपकी नहीं है घी में बस अब मैं सभी बॉल इसी तरह से फ्राइए कर लेंगे और उस पर अच्छा गोर्डन ब्राउन कलर आने देंगे अब मैं इतने ही डाल रही हूं इसमें यह देखिए हलका ब्राउन होना शुरू हो गया है बस मैंने घी में ही चम्मच को घुमाना है बॉल्स को नहीं छेड़ना इसी तरह से हम इसको ओयल को चलाते जाएंगे और बॉल्स हमारी अपने ब्राउन होते जाएंगे यह देखिए गोर्डन ब्राउन हमें जिस तरह का कलर हमें गुलाव जामन के लिए चाहिए हमें वह कलर मिल चुका है अब मैं इसे निकाल लूँगे और निकाल कर सीधा इसको हम चाष्णी में डुबो देंगे चाष्णी हमारी गरम ही होनी चाहिए ठंडी चाष्णी में हमें इसको नहीं डालना हलकी गरम चाष्णी हमें चाहिए और बाकी के बॉल्स भी हम इसमें इसी तरह से डालकर गोर्डन ब्राउन कर लेंगे घर पर हम बहुत असानी से गुलाव जमन बुना सकते हैं यह देखिए मैंने चाशनी में ड्रेक्टर गुलाव जमन डाल दिया हैं अभी तो यह ऊपर तैर रहे हैं लेकिन दिरे दिरे यह इसके अंदर बिलकुल डूब जाते हैं जैसे जैसे चाशनी इनके अंदर जाएगी ये चाशनी में डूब जाएंगे और बाकी के गुलाब जमन भी हमारे फ्राई हो रहे हैं गोर्डन ब्राउन ये दिखिए इतना अच्छा कलर इन पर आ चुका है अब ये से हम दो से चार मिनट और पकाएंगे ये दिखिए कलर कितना अच्छा आ गया इसके उपर अभी हम एक मिनट के लिए और इसे रखेंगे बस हमें ज्यादा ब्राउन इसे नहीं करना आप भी इस तरह से घर पर अराम से गुलाव जमन बना सकते हो रक्षबंदा आने वाला है आप इस तरह से मिठाईया घर पर बना कर अपना त्योहार अच्छा बना सकते हो ये दिखिए इसी तरह से मैं सभी गुलाब-जमन निकालकर चीनी में चाष्णी में डाल दूँगे और चाष्णी में डालकर कमसे कम हमें 2 घंटे से 2.5 घंटे तक इसे चाष्णी में डूबराना देना है ताकि सारी चीनी चाष्णी गुलाव जमन अब्जोर्व कर लें और बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएं अब एक बाद इसे हम चला देंगे स्पून की हेल्प से ताकि सभी गुलाव जमन में चाष्णी अच्छी तरह से लग जाएं और 2-100 ग्राम के खोई के हिसाब से हमें कम से कम 22-23 गुलाव जमन हमारे त्यार हो चुके हैं और घर पर बनाया खोई है यह एक मैंन में अलग ही खुशी होती है जब हम घर पर इस तरह से मिठाई बनाते हैं बनाने में भी बहुत मजा आता है और खाने में और खिलाने में यह दिखिए कम से कम 1 घंटे के करीब हो चुका है आप गुलाव जामन पर चाश्नी कंद में डूब है कि जी तो चुक है 22 घंटे के करीब हमें हो चुक है आप हम इस समय प्लेटिंग कर देंगे यह देखें friends, मैंने सबी गुलाउ जामन निकाल ले हैं, यह देखें कितने अच्छी तरह से चास्नि अब्सवर्व की हुई है गुलाउ जामने अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सबस्क्राइब कीजिए और बैल का बटन भी जुरूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे हर लेटस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके दोस्तों फिर मेलती हूं एक नई वीडियो के सौफ तब तक के लिए बाइबाइए